महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। हर कोई अपनी यात्रा लेकर लोगों के बीच है। इस वक्त हम महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री और साथ ही राष्ट्रवादी कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष ajit pawar के साथ हैं। लगातार उनकी भी जन सम्मान यात्रा हर उस व्यक्ति के पास पहुंचने की कोशिश कर रही है जिस तक योजनाएं जो बजट के मार्फत रखी गई हैं वो ले जानी है। हमारे साथ अजीत दादा पवार। अजीत दादा जी, आपका IndiaTV बहुत बहुत स्वागत है।
समीर जी नमस्ते।
दादा, जिस तरीके से हम आपकी सभाएं देख रहे हैं, जन सम्मान यात्रा आप लेके निकले हैं, उनतालीस विधानसभा क्षेत्र में लगभग आप पहले दौर में पहुंचना चाहते की कोशिश है आपकी, किस तरह का रिस्पांस आपको मिल रहा है? क्या आपको लगता है कि चुनाव में कितना कुछ इस जन सम्मान यात्रा का फायदा पहुंचेगा?
हमने शुरुआत, आज तीसरा दिन है, दो दिन हो गए हैं। अलग-अलग एरिया में हम ज़्यादा नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा पूरे दिन दो कॉन्स्टिट्यूंसी में हम जाना चाहते हैं और वहाँ जाके हमारे महिलाएं हमें मिलती है, बाकी लोग मिलते हैं। और मेरा जन सम्मान यात्रा के बारे में हमने ये यात्रा क्यों निकाली, उसका कारण क्या है, उसमें हमने इस बज, इस बजट में क्या-क्या नई योजनाएं युवा युवतियों के दी है, फार्मर्स को दी है, अपने महिलाओं को दी है, वो ठीक तरह से समझाने की मेरी कोशिश रहती है। अपोजिशन वाले हमारे ऊपर आरोप करते हैं कि ये योजना खाली चुनावी जुमला है, उनको जो कहना है वो, वो कहते हैं और ये ज़्यादा दिन आगे चलने वाली नहीं है। लेकिन मैं आपके माध्यम से पूरे महाराष्ट्र के महिलाओं को बताना चाहता हूँ, महाराष्ट्र के लोगों को बताना चाहता हूँ कि मैं दस बार ये महाराष्ट्र जैसे स्टेट का बजट पेश किया है, मुझे उसके बारे में मालूमात है।
दादा, आप ये, अ, कहते हैं कि आप स्कीम आगे भी शुरू रखेंगे, लेकिन उसके लिए सरकार का दोबारा आना ज़रूरी है। क्या वो जो गणित, चुनावी गणित हम जिसे कहते हैं, लग रहा है कि मौजूदा स्थिति में वो बैठे कि लोकसभा चुनाव में जिस तरीके की अपेक्षा आप लोगों के थी मतदाताओं से, वो तो आप लोग के साथ नहीं रही।
समीर जी, लोकसभा में टोटल point six percent, point six percent vote उन अपोजिशन से हमें कम मिले, उससे ज्यादा नहीं मिले। तब हम जहां बैठे, ये नगर डिस्ट्रिक्ट है, शिरडी है, नगर, नासिक, सोलापुर, पूना, सातारा, ये जो बेल्ट है उसमें हमारे फार्मर्स प्याज बहुत लगाते हैं और प्याज के बारे में दाम जो मिलना चाहिए था वो नहीं मिला। एक्सपोर्ट प्याज के लिए बंदी उन्होंने की थी। ऐसे जो प्रॉब्लम्स थे, इसीलिए हमारे सभी किसान नाराज थे, नंबर एक। नंबर दो, ये संविधान बदलने वाले, अब की बार 400 पार। ये जो पहला सबने रखा कि हम इस चुनाव में अब की बार 400 पार, तो अपोजिशन वालों ने फेक नैरेटिव सेट किया। क्या किया? इनको 400 पार किस लिए चाहिए? संविधान बदलना है, रिजर्वेशन जाने वाला है, जो भी आपके स्कीम है वो सब बंद होने वाले हैं। इसीलिए शेड्यूल कास्ट के जो वोटर है वो भी थोड़े से डरे, ट्राइबल के भी लोग डरे कि शेड्यूल कास्ट का रिजर्वेशन जाएगा तो अपना ही जाएगा। हम उनको कहते थे कि नहीं, ये नहीं होने वाला, जब तक चांद सूरज है तब तक ये रिजर्वेशन रहेगा, संविधान रहेगा, अपना संविधान बहुत अच्छा है, हम बोलते थे। लेकिन वो हमारे बोलने से ज्यादा उन्होंने अपोजिशन वालों को, उन्होंने जो हमारे बारे में, इसके बारे में फेक नैरेटिव सेट किया था, उसके ऊपर लोगों ने ज्यादा विश्वास रखा। और माइनॉरिटी ये भी थोड़ी सी डरी कि ये वापस आने के बाद अपने को तकलीफ होगी क्या, ऐसा थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है, या ऐसा होगा या ऐसा नहीं। इसीलिए ये जो सेक्टर है ये थोड़े नाराज हो गए। तो ये सब पकड़ के करीबन 35% vote schedule caste, schedule tribe, minority, ऐसे सब पकड़ के है। तो इस दफा हम उनको भी बोल रहे हैं कि अभी गवर्नमेंट आया तीसरी दफा सेंट्रल में, संविधान का हम रिस्पेक्ट करते हैं। जब शपथ विधि हुआ, प्राइम मिनिस्टर ने शपथ ली राष्ट्रपति भवन में, संविधान वहां रखा था, सबने शपथ ली। फिर कोई भी मीटिंग रहती है तो संविधान का रिस्पेक्ट। अभी हम महाराष्ट्र में, अ, संविधान भवन ये कर, बनाने के लिए हमने, अ, डिसीजन लिया है। फिर, अ, जैसे संविधान भवन हम बनाना चाहते हैं, वैसे ही हमने इसके बारे में लोगों को बताया कि अभी जो उन्होंने गलत कहा और डर के मारे अपने वहां वोट दिया, ऐसा हमें लगता है, वो आपका अधिकार है, वोटर का अधिकार है, वो हम मराठी में उसको मतदार राजा बोलते हैं। वो उन्होंने उनका अधिकार जो भी था वो उन्होंने निभाया है। अभी हम उनको बता रहे हैं कि ऐसा कोई होने वाला नहीं है।
दादा, आप कह रहे हैं कि माइनॉरिटी डर गया आपसे, मतलब जो एजेंडा सेट किया गया, जो नैरेटिव सेट हुआ 400 का, उसके बाद संविधान बदल जाएगा। लेकिन अभी भी एक चीज़ जो है, वक्फ बोर्ड की ज़मीनों में जो नए नियम लाए लाए जा रही है केंद्र की सरकार, माइनॉरिटी उससे भी डिस्टर्ब है। हम लगातार देख रहे हैं कि केंद्र में बैठे हुए जितने भी नेता हैं वो इस पर कह रहे हैं कि आप जो माइनॉरिटीज़ के खिलाफ हैं। आपने हमेशा एक बात की है कि मैं इस सरकार में जब तक हूँ, नहीं, नहीं, मैं सवाल मेरा ये है कि आपने हमेशा एक बात की कि जब तक मैं इस सरकार में हूँ यानी महायुति में हूँ, माइनॉरिटीज़ के हितों की रक्षा करना मेरा काम होगा।
मैंने वैसा किया ही है। विशालगढ़ में जो हुआ तो पहले वहां मैं गया, वहां हमने सब मदद की। फिर कोई भी ऐसा इश्यू निकालता है, अभी हमने जैसे ओपन कैटेगरी के लिए सारथी बनवाया, बैकवर्ड मागा बैकवर्ड क्लास के लिए हमने बारटी बनवाया, ओबीसी के लिए हमने महाज्योति बनवाया, फिर हमने मातंग बैकवर्ड क्लास में मातंग जो लोग हैं कम्युनिटी के, कास्ट के, उनके लिए हमने आरटी लाया। बहुत साल अपने ट्राइबल के लिए हमने टारटी लाया और बहुत साल डिमांड थी कि माइनॉरिटी के लिए भी कुछ लाना चाहिए, तो पंद्रह दिन पहले हमने उसके बारे में मार्टी लाया। हमने मौलाना आज़ाद कॉरपोरेशन जो है उसके लिए वन थाउजेंड करोड़ रुपया भाग भांडवल उसके लिए हमने तरतूद की और उसके बाद guarantee, government guarantee, Maulana Azad महा कॉरपोरेशन जो है उसके लिए लोन लेने के लिए गवर्नमेंट की गारंटी देनी पड़ती है, तो पहले तीस पर तीस करोड़ की गारंटी थी, अभी हमने 500 करोड़ की गारंटी का प्रावधान किया है।
लेकिन दादा आप ये कह रहे हैं इतने प्रावधान आप कर रहे हैं, लेकिन सवाल यही वहाँ उठता है जब वक्फ बोर्ड जो माइनॉरिटीज़ के लिए एक बेहद अहम मुद्दा है, क्योंकि जो ज़मीनें हैं उनसे उनके सामाजिक काम होते हैं, शैक्षणिक होते हैं और बाकी के काम होते हैं। अब जब वो ये सोचने लगे कि वक्फ बोर्ड के लिए ही अगर ज़मीनों पर अगर नया कानून आ रहा है तो उनकी ज़मीनें चली जाएंगी, तो ऐसे में वक्फ बोर्ड पे आप बतौर राष्ट्रीय अध्यक्ष एनसीपी के क्या राय रखते हैं?
हम वक्फ बोर्ड की जमीन उनके पास ही रहनी चाहिए, वक्फ बोर्ड के पास ही रहनी चाहिए। महाराष्ट्र के बारे में हमने चर्चा की, हम माइनॉरिटी के साथ बैठे थे, डिपार्टमेंट के साथ, वक्फ बोर्ड के चेयरमैन थे, मैं था, अब्दुल सत्तार जी माइनॉरिटी अपने डिपार्टमेंट के प्रमुख थे, बाकी के बहुत से साथी थे, ऑफिसर्स थे। हमारा काम उसके बारे में वक्फ बोर्ड को सपोर्ट करना चालू है। बीच में वक्फ बोर्ड के कुछ लैंड किसी ने थोड़ा बहुत गड़बड़ करके ये हुआ है, ये फैक्ट है पिछले कुछ सालों से, वो नहीं होना चाहिए। वक्फ बोर्ड की लैंड वक्फ बोर्ड के पास ही रहनी चाहिए।
आप मानते हैं कि वक्फ बोर्ड में कहीं ना कहीं अनियमितताएं, घपले घोटाले हैं ज़मीनों को लेकर?
नहीं नहीं नहीं, बीच में हुआ उसके बारे में हमने महाराष्ट्र में मीटिंग ली, एक कमेटी की है, एसीएस रेवेन्यू, उनके अध्यक्षता से कमेटी की थी, देवरा तब थे, और उनको बताया था कि आप इंक्वायरी करो और आपका क्या कहना है समिति का वो हमारे सामने पेश करो।
केंद्र तक आप अपनी बात ले जाएंगे, ये बात है बतौर एनडीए अलायंस।
हम हमारी समीर जी पूरी कोशिश सभी जगह होगी। मैं जैसा बोलता हूँ वैसा करता हूँ, ये पूरे महाराष्ट्र को पता है। हमारी कोशिश रहेगी, हम उसमें जरूर माइनॉरिटी का नुकसान नहीं होना चाहिए, इसके बारे में हम ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देंगे।
अब जब इससे जुड़ा अगला सवाल एक आखिरी कि अगर माइनॉरिटीज में इसको लेकर डर फिर पैदा हो रहा है कि अब चुनावी माहौल में फिर से, तो उस वक्त कहीं ना कहीं अगर भय तैयार होता है तो उसको आप किस तरीके से दूर करेंगे?
नहीं, नहीं, हम बात करेंगे, एनडीए के साथ बात करेंगे कि ये क्या मामला है, इसमें कुछ माइनॉरिटी को डर लगता है, उसका कारण क्या है, तो वो बात करके उसका मुद्दा हटाना चाहिए, या किसी की गलत फहमी होती है तो वो गलत फहमी निकालनी चाहिए, ये सब ये करेंगे।
अ, दूसरा सवाल ये कि हम देख रहे हैं कि लोकसभा में, ये सवाल इसलिए अहम है कि जब सुप्रिया सुले ये मुद्दा उठाते हैं कि कई आप भ्रष्टाचार के आरोप लगाते हैं, जिन जिन पे आपने आरोप लगाए वो सारे के सारे लोग आप साथ, आपको अपने साथ में ले लिया। आप हमेशा ईडी सीबीआई का डर दिखाते हैं और पूरी तरीके से अपनी लॉन्ड्री में डाल के उसको साफ कर लेते हैं, वो आपका भी नाम फ्लोर पे ले लेती हैं। ये जो है ये नैरेटिव आगे भी आता है आपके विधानसभा में।
ये देखो, उन अपोजिशन वालों ने जब क्या कहना है उनका अधिकार है, उसके बारे में मैं बिल्कुल कमेंट्स नहीं करना चाहता। समीर, मैं आपको बताता हूँ, इस दफा मैंने शुरुआत की है, मैं अपोजिशन वालों के खिलाफ कुछ भी बोलने का मेरा इरादा नहीं है। हमारा काम, हमने जो विकास किया है उसके बारे में, और हमने जो नई योजनाएं हमारे सभी वर्गों को लिए लाई है उसके बारे में बोलना चाहता हूं और बोलने वाला ही हूं। मैं सभी मीडिया को भी बताता हूं कि इन्होंने ये बताया आपका क्या कहना है, इन्होंने ये कहा आपका क्या कहना है, मुझे कुछ कहना नहीं है। ये हमारा ये डेवलपमेंट का बारे में लोगों का ध्यान दूसरी तरह डाइवर्ट करने के लिए ये ऐसे इशू बीच बीच में निकालते हैं, निकाले जाते हैं। उसमें मुझे
लेकिन नैरेटिव तो सेट होता है क्योंकि चीजें मीडिया के थ्रू वायरल होती हैं, सोशल मीडिया पे आती हैं, चर्चाएं शुरू होती हैं।
नहीं, नहीं, कितने, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, 2009 या 10 में मेरे ऊपर एलिगेशन हुआ, एलिगेशन हुआ तब मैं कहाँ काम करता था आपको मालूम है।
फिर
तब वो बोलते थे दादा के ऊपर, ajit pawar के ऊपर एलिगेशन, किया है, उसके बाद मैं सभी के साथ काम किया है। तो जो पहले मेरे ऊपर एलिगेशन करते थे उनके साथ भी काम किया, और अभी जो एलिगेशन करते हैं पहले उनके साथ भी काम किया। ये पॉलिटिक्स है। अगर ये सब झूठे हैं।
सब झूठे एलिगेशन थे,
पंद्रह साल में एक, अरे बाबा, पंद्रह साल में आपको एक रुपए का घोटाला का सबूत मिला क्या?
सत्तर हजार करोड़ के घोटाले का आरोप।
पंद्रह साल हो गए, पंद्रह साल, एक रुपए का सबूत मिला? खाली हमें, हमारी बदनामी हुई।
दादा, फिर मनीष सिसोदिया जो दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं, जिन्होंने शराब नीति घोटाले में जिनको जेल जाना पड़ा था, अब उन्हें सुप्रीम कोर्ट ने बेल दे दी है। कुछ चीजें उनके मामले में मिल नहीं रही, इस तरीके का माहौल है, उस पर आप क्या कहें?
मुझे, मैंने आपको पहले ही क्या बताया, ये इसके बारे में आपका क्या कहना? अरे मुझे मेरे योजनाओं के बारे में पूछो, मुझे आपने क्या डेवलपमेंट, डेवलप, विकास किया है उसके बारे में पूछो। ये, ये, ये अपना कंट्री इतनी बड़ी है, भारत इतना बड़ा है, ये इतना इन्होंने ऐसा किया है, उन्होंने वैसा किया है, उसमें मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है।
लगता है जो लोकसभा में जनता ने एक्सेप्ट नहीं किया, क्या अब उन्हीं चीजों को जो आप रख रहे हैं?
कोशिश करना हमारा काम है, हमने वो कोशिश शुरू की है, जन सम्मान यात्रा के माध्यम से की है और हम आगे जाना चाहते हैं। लोगों को हम बता रहे, लोग सुन रहे, हमारी बहनें बहना सुन रही है और अभी देखेंगे वो तो उनका, हम उनको ज़्यादा ठीक तरह से समझाने के लिए सक्सेस होने वाले हैं या हमारे अपोजिशन वाले हैं, यह आगे चुनाव के वक्त ही आपको पता चला, रिजल्ट के बाद जब रिजल्ट आएगा तो ही अपने को पता चलेगा।
दादा, बार बार हम देखते हैं कि जिस तरीके से आरएसएस के कई मुखपत्र में जो आर्टिकल्स आपके बारे में आए, उसके बाद जो चीज़ें चली हैं, उसको आप किस तरीके से देख रहे हैं? क्योंकि
मैं भाजपा के साथ गया हूँ, उनके बारे में उन्होंने, हम महायुति में हैं, महायुति में हम विकास के लिए शामिल, शामिल हुए हैं और ये हमारा काम चालू है। अलग-अलग जो भी स्टेटमेंट करते हैं उसके बारे में मुझे कुछ ये बोलने की जरूरत नहीं है, ऐसा मुझे लगता है।
अभी भी अब बात चलती है कि आपके लोकसभा के कई भाषण हैं जो सोशल मीडिया पे हैं। एक आ जाता है कि आपने कहा था कि बारामती चुनाव में अगर हमें लोकसभा में अगर यश नहीं मिला तो मैं, आप सोच लीजिए कि मैं विधानसभा भी शायद ना लड़ूं। ये जो है ये भी सोशल मीडिया पे बहुत वायरल है। लोग विपक्ष कहता है
उसके बारे में पार्लियामेंट्री बोर्ड डिसीजन लेगा।
ठीक। इसके अलावा दादा ये कि आपने बार बार इच्छा व्यक्त की कि मुख्यमंत्री मैं भी बनना चाहता हूँ।
खाली इच्छा प्रदर्शित करते कुछ होने करके कुछ होने वाला नहीं है। जब तक कोई भी आदमी, कोई भी पर्सन जब तक 145 विधायकों का सपोर्ट उसको नहीं मिलता तब तक कोई भी चीफ मिनिस्टर नहीं बनता। अपने अपने तरफ से सबकी कोशिश चालू है, लोग जिसके पीछे खड़े रहेंगे वो हो जाएगा।
आपने लेकिन हमेशा इच्छा जो व्यक्त की है कि अब आपने कहा था कि देवेंद्र फडणवीस हो गए, बाद में एकनाथ शिंदे भी हो गए, अब बारी
अरे क्या होता है, कभी-कभी ऐसे स्पीच देते वक्त थोड़ा बहुत हंसी मजाक किया तो भी आप बहुत सीरियसली लेते हैं। ये अपनी महाराष्ट्र की संस्कृति नहीं है, इतना सीरियस लेने की जरूरत नहीं है। वो प्रोग्राम था चीफ मिनिस्टर के ऊपर जो पुस्तक प्रकाशन किया था उसके बारे में, और उसमें हंसी मजाक से मैंने वो स्टेटमेंट किया, उसमें इतना क्या सीरियस लेने की जरूरत है।
अगला ये चुनाव हम महायुति का जो चुनाव है उसका उसका चेहरा कौन होगा? आपको लगता है कि कौन चेहरा हो सकता है? क्योंकि एकनाथ शिंदे की ही मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की लड़ेंगे।
महायुति हम सब मिलके, क्या होता है समीर, आप ऐसे कोई सवाल उठाते हैं कि पूछते हैं मुझे कि कुछ ना कुछ महायुति में गड़बड़ हो, हम सब साथ है, हम देखेंगे, हम उसके बारे में सोचेंगे, वो हम, हमारा अधिकार है, हमें अभी बताने की जरूरत नहीं है,
चर्चाएं चलती हैं लोगों की।
हमारी, हमें बताने की अभी जरूरत नहीं है, वो हमारा अधिकार है ना। जैसे सवाल करना आपका अधिकार है तो उसके बारे में जवाब देना भी मेरा अधिकार है, तो हम सब बैठकर उसके बारे में डिसीजन लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहले तो ज्यादा से ज्यादा हमारे महायुति के विधायक कैसे जीत के आ, आ सकते हैं, उसको हमने टॉप प्रायोरिटी दी।